हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आपका host Brahmadev. Friends, tropical region के सबसे popular evergreen ornamental flowering plants की लिस्ट में Allamanda का नाम बड़े ही प्यार के साथ हर गार्डन लवर्स के द्वारा लिया जाता है। किसी ट्रम्पेट या बेल की तरह दिखने वाले गोल्डन येलो कलर वाले इनके फ्लावर्स के कारण इसे golden trumpet या yellow bells के नाम से भी जाना जाता है। Allamanda बेसिकली एक पेरेनियल क्रीपिंग वाइन है जो वार्म क्लाइमेटिक कंडीशन में बहुत तेज़ी से ग्रो करता है और ठंडे महीनों को छोड़कर बाकी के सारे महीनों में फूलों से भरा रहता है। इसकी लगभग 15-16 हाइब्रिड प्रजातियां उपलब्ध हैं, जिनमें से कुछ वाइट, पिंक, पर्पल आदि शेड्स में भी फ्लावर्स प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन गोल्डन येलो कलर सबसे ज़्यादा स्ट्राइकिंग कंट्रास्ट पैदा करता है और सबसे ज़्यादा पॉपुलर भी है। प्रॉपर सपोर्ट प्रोवाइड करने पर Allamanda 15 से 20 फुट की लंबाई तक फैल सकता है, लेकिन प्रूनिंग के द्वारा इसकी हाइट को लिमिट करके एक कॉम्पैक्ट श्रब या बुश में बदला जा सकता है। अपने वर्सेटाइल ग्रोथ हैबिट के कारण Allamanda को पॉट में ग्रो करने के अलावा ग्राउंड कवर के तौर पर हेज की तरह, एक फ्लावर बेड की तरह या फिर एक क्रीपिंग वाइन की तरह आसानी से ग्रो किया जा सकता है। Allamanda की ड्वार्फ वैरायटी भी उपलब्ध है, जिसे आप पॉट में लगा हुआ देख सकते हैं। Allamanda की यह ड्वार्फ वैरायटी अधिकतम 2 से 3 फुट की हाइट तक ही बढ़ती है। इसे Allamanda स्कॉटी या Bush Allamanda के नाम से भी जाना जाता है। तो आज के वीडियो में मैं इस शानदार एवरग्रीन फ्लावरिंग प्लांट को उगाने और इसकी रखरखाव से संबंधित सभी आवश्यक जानकारियों से आपको परिचित कराऊंगा। फ्रेंड्स, Allamanda मूलतः एक साउथ अमेरिकन प्लांट है जो एपोसिनेसिया फैमिली से आता है। इसे गर्मी और सूरज की सीधी रोशनी बेहद पसंद है और बहुत अधिक मात्रा में फ्लावर्स प्रोड्यूस करने वाला प्लांट है। इसके फूलों में हल्का फ्रूटी फ्रेगरेंस होता है और फूलों के ऊपर honey bees, butterflies, wasps, hummingbird आदि पॉलिनेटर्स बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। Allamanda के ज़्यादातर फ्लावर्स नई शूट्स के ऊपरी भाग में क्लस्टर में आते हैं। फ्लावर्स की एवरेज लाइफ 2 से 3 दिनों की ही होती है, लेकिन फ्लावर्स की प्रोडक्शन रेट काफ़ी हाई होती है, इसलिए एक्टिव ग्रोथ पीरियड में प्लांट हमेशा फूलों से भरा रहता है। Allamanda को सूरज की रोशनी के अलावा भरपूर गर्मी की आवश्यकता भी होती है। इस कारण इसका पीक फ्लावरिंग सीजन समर से शुरू होकर जाड़े की शुरुआत से ठीक पहले तक का होता है। इंडिया के नदर्न पार्ट में अप्रैल से लेकर अक्टूबर नवंबर तक Allamanda में फ्लावर्स आते रहते हैं।
Allamanda का प्लांट अत्यधिक ठंड टॉलरेट नहीं कर पाता है, इसलिए विंटर में Allamanda को डॉर्मेंट कंडीशन में रखना चाहिए। इसके लिए जाड़े की शुरुआत होते ही Allamanda की फर्टिलाइजेशन रोक देनी चाहिए और पानी भी केवल इतना देना चाहिए कि वह जस्ट सर्वाइव कर सके। अगर संभव हो तो विंटर में फ्रॉस्ट या कोल्ड ड्राफ्ट से Allamanda को बचाना चाहिए। इसके लिए पॉटेड प्लांट को आप इंडोर किसी गर्म और शेल्टर्ड जगह पर शिफ्ट कर सकते हैं। ठंड के दौरान Allamanda के पत्ते पूरी तरह से झड़ सकते हैं, लेकिन इससे तब तक कोई परेशानी नहीं होगी जब तक आप उन बातों का ध्यान रखेंगे जिसे मैंने अभी अभी बताया है, यानी no fertiliser and very less watering. Winter खत्म होने के बाद यानी मार्च अप्रैल में Allamanda को आउटडोर फुल सन में रखना चाहिए। अगर ब्रांचेज के कुछ भाग सूख गए हों तो उन्हें काट कर हटा देना चाहिए। इसके अलावा ब्रांचेज के ऊपरी भाग की हल्की प्रूनिंग भी आप कर सकते हैं। इससे Allamanda में न्यू ग्रोथ की शुरुआत होने में मदद मिलती है। इसके अलावा प्लांट की ग्रोथ को फर्दर बूस्ट करने के लिए Allamanda की रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं। इसके लिए प्लांट को पॉट से बाहर निकाल लें। निकालने के बाद रूट बॉल के चारों ओर की मिट्टी को 25 से 50 परसेंट तक की मात्रा में हटा दें। रूट में अगर बॉन्डिंग शुरू हो गया हो तो रूट की प्रूनिंग भी कर सकते हैं। मेरे इस प्लांट के केस में अभी रूट प्रूनिंग की ज़रूरत नहीं है, बस पॉटिंग मिक्स को थोड़ा अमेंड कर देते हैं। इसमें आप चाहे तो फ्रेश पॉटिंग मिक्स की थोड़ी मात्रा मिला सकते हैं और थोड़ी मात्रा में दो तीन अलग-अलग तरह के कंपोस्टेड मैन्योर को भी ले सकते हैं, जैसे vermi compost, cow dung manure, kitchen waste compost आदि। इन्हें खूब अच्छी तरह से मिक्स करें और प्लांट को वापस उसी पॉट में रिपोर्ट करें। Allamanda की ड्वार्फ वैरायटी को बहुत बड़े पॉट की आवश्यकता नहीं होती है। 12 से 15 इंच तक का पॉट इसके लिए सफिशिएंट होता है। Allamanda को अगर आप पॉट में लगाना चाहते हैं तो नर्सरी में इसकी ड्वार्फ वैरायटी आपको मिल जाएगी। हालांकि इसकी कटिंग से इसे बहुत ही इजीली प्रोपगेट किया जा सकता है, इसलिए अगर आस पड़ोस से आपको इसकी कटिंग मिल जाए तब भी आप उससे नया प्लांट तैयार कर सकते हैं। Allamanda की ड्वार्फ वैरायटी का यह छोटा सा प्लांट मैंने सिक्सटी रुपीज़ में एक लोकल नर्सरी से ख़रीदा। यह तीन इंच के इस प्लास्टिक पाउच में लगा हुआ है। समर के किसी भी मंथ्स में आप इस प्लांट को लगाने की शुरुआत कर सकते हैं। इसे लगाने के लिए मैंने दस इंच का यह क्ले पॉट लिया है, जिसमें ड्रेनेज होल मौजूद है। पॉटिंग मिक्स मैंने पहले ही तैयार कर लिया है और उसकी रेसिपी भी मैं आपको बताऊंगा। Allamanda के लिए ऐसी फर्टाइल सॉइल की ज़रूरत होती है जिसमें अच्छी मात्रा में ऑर्गेनिक मैटर मौजूद हो। इसके पॉटिंग मिक्स की ड्रेनेज भी अच्छी होनी चाहिए जिससे पॉट में पानी ठहरे नहीं।
Allamanda को मॉइस्ट सॉइल पसंद है, लेकिन वाटर लॉगिंग बिल्कुल भी नहीं। तो मैंने जो पॉटिंग मिक्स बनाया है उसमें 30 परसेंट की मात्रा में है सिंपल गार्डन सॉइल, 20 परसेंट की मात्रा में है कोर्स रिवर सैंड, 20 परसेंट की ही मात्रा में है राइस हल्स यानी धान की भूसी, और बाकी बचे हुए 30 परसेंट की मात्रा में है तीन अलग अलग तरह के कंपोस्टेड मैन्योर का मिक्सचर। अब लगे हाथ में Allamanda की वाटर रिक्वायरमेंट्स के बारे में भी आपको बता देता हूँ। समर में Allamanda को रेगुलर वाटरिंग की ज़रूरत होती है। इसके पॉट की मिट्टी का ऊपरी लेयर जो ही सूखने लगे इसे फ़ौरन पानी दे देना चाहिए। इसका पॉटिंग मिक्स अगर अधिक देर तक सूखा रह जाए तो इसके पत्ते झड़ने लगते हैं, यानी ड्राउट कंडीशन को यह अधिक समय तक टॉलरेट नहीं कर पाता है। सिर्फ विंटर के दौरान ही Allamanda को बहुत कम पानी की ज़रूरत पड़ती है, जिसे मैंने पहले ही आपको बताया है। फ्रेंड्स, Allamanda में लंबे समय तक हैवी फ्लावरिंग होती है, इसलिए इसकी फर्टिलाइज़र रिक्वायरमेंट्स भी बहुत अधिक होती है। अप्रैल से अक्टूबर तक इसे हर महीने दो बार फर्टिलाइज करना चाहिए। एक्टिव ग्रोथ पीरियड में इसे फास्फोरस रिच फर्टिलाइज़र देने से इसमें हैवी ब्लूमिंग होती है। इसके सॉइल में हर महीने ऑर्गेनिक मैन्योर जैसे vermi compost, cow dung manure, neem cake powder, bone meal आदि की थोड़ी मात्रा मिक्स करनी चाहिए। केमिकल फर्टिलाइज़र के तौर पर एन पी के बारह इकसठ जीरो, एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस और एन पी के उन्नीस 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 का अल्टरनेट स्प्रे हर पंद्रह दिन के अंतराल पर कर सकते हैं। अगर Allamanda की पत्तियों में क्लोरोसिस के लक्षण दिखें तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स एक ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर दो हफ्ते के अंतराल पर दो तीन बार स्प्रे करें। Allamanda के प्लांट में spider mites, aphids, mealybugs, scale आदि पेस्ट का इन्फेस्टेशन हो सकता है। इसको प्रिवेंट करने के लिए हर दो हफ्ते के अंतराल पर नीम ऑयल या नीम ऑयल पर आधारित पेस्टिसाइड्स का छिड़काव करें। अगर पेस्ट इन्फेस्टेशन ज़्यादा बड़े पैमाने पर हो गया हो तो केमिकल पेस्टिसाइड्स के तौर पर इमिडाक्लोप्रिड का इस्तेमाल कर सकते हैं। Allamanda में रूट रॉट भी हो सकता है अगर इसे ज़रूरत से ज़्यादा पानी दिया गया हो या पॉटिंग मिक्स बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता हो। पॉटिंग मिक्स को कूल रखने के लिए समर में Allamanda प्लांट के चारों ओर की मिट्टी के ऊपर मल्चिंग करें। मल्चिंग के लिए आप लकड़ी की छीलन यानी वुड चिप्स या सूखी पत्तियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो के अंत में मैं आपको बताना चाहूँगा कि Allamanda के प्लांट का हर पार्ट टॉक्सिक होता है। इसे इंजेस्ट करने पर आपको नुकसान हो सकता है। इसके पत्तों को तोड़ने पर एक दुधिया रस निकलता है जिसको छूने से एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं। हालांकि यह बात भी सच है कि Allamanda एक मेडिसिनल प्लांट है और इसके लगभग हर एक पार्ट्स और मिल्की सैप को कई तरह के रोगों के उपचार में इस्तेमाल किया जाता है।
तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगा। अपनी पसंदगी जाहिर करने के लिए कृपया लाइक बटन को प्रेस करें और इसी तरह के ढेरों इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए CITY GARDENING चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी क्वेरीज को आप नीचे कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। Thank you for watching.